हो गई। महाराज श्री तो कहते थे कि <clears throat> गर्भपात के समान मुझे कोई पाप वर्तमान में दिखता नहीं है। चोरी, डकैती, व्यभिचार ये तो पहले भी होते थे, परंतु इस प्रकार से गर्भपात का इतना व्यापक दोष पहले नहीं था, सुनते नहीं थे। और पहले कोई <clears throat> अनैतिक बेटा हो जाता तो उसको गर्भ गर्भ गिरा देते थे, लुके छिपकी बातें होती थी। लेकिन अब तो नैतिक गर्भ लोग गिरा देते हैं, कायदे का गर्भ है उसको भी गिरा देते हैं। बेकायदे का तो पहले सुना था, ये महाराज जी के शब्द, बेकायदे के गर्भ तो सुने थे, कोई इज्जत की रक्षा के लिए गिरा देते, बहुत कम, वेरी लेस। अब आजकल तो धड़ल्ले से माता पिता खुद ही। महाराज जी के पास बहुत, आप सब जानते ही हैं, सुजानगढ़ के और सोनी जी रहते थे, बजरंग जी, उन्होंने बताया कि हमारे सुजानगढ़ की बात है कि एक अस्पताल के अंदर पति और पत्नी आए गर्भ गिराने के लिए। उसमें पत्नी नहीं चाहती थी कि बेटे को हम गिराएं, लेकिन पति ने जबरदस्ती उसको जोर दे करके कहा। तो पहले अंदर ये कुकृत्य हो रहा था, ये बाहर बैठे थे वेटिंग में, वहां पर एक झाड़ू लगाने वाली आई, उसने आकर के और कहा कि बाबू साहब थे ठीक क्यों बैठा हो? तो कहा कि भाई अब काई बतावा, हमारे तीन तीन छोरियां होगी और अब के भी छोरी होई, मैं टेस्ट करार देख लियो, आ छोरी होई, छोरी होई जरा बताओ चार चार और ब्याह ये महंगाई में मैं क्या कर सका? क्या रिपोर्ट तो सब झूठी आवा है, झूठी का ही आवे, देख रहा है रिपोर्ट में, रिपोर्ट करवाइए, दिखवाइए, जांच करवाइए। के कहीं करो साहब, बाबू साहब हमारी बात मान लो, थार छोरो होई थे मत होण दो, वो पाप मत कराओ, ये टाबर ने मारो थे। पीछे पड़ गई। तो वो स्त्री कहने लगी, आप इन यान जानो कि कौन जानो? <clears throat> तो थे भी कौन जानो, मैं भी इन्हें कौन जानू, और आर बोल रही है, इरो मतलब है कोई भगवान आपा ने कहने वाला है कहीं। अब मैं तो यो गर्भपात को नहीं कराऊं। कि क्यों नहीं करा, मैं क्यों तन करानो पड़ेगा ना, को नहीं कराऊं। वो ज्यादा हट कर लिया, फिर रवाना गया, अच्छा बात ठीक है चलो। वो वापिस चले गए और समय पर उसके लड़का हुआ।
इतनी खुशी हुई उनको, तीन लड़कियों के बाद लड़का हुआ। टेस्ट कराया था तब भी वहां पर यही था कि नहीं लड़की है और ये लड़का हुआ है, तो वो उस आ, माई को हम आज इनाम देंगे। वो खूब टोकरा में सामान और कपड़े और न जाने क्या क्या लाए और उसको ढूंढने लगे। अब वो नाम धाम तो कुछ पता था नहीं, तो अस्पताल के जो मैनेजर थे उनसे पूछा कि भाई आपके, कहते हो आप भैया हमारे यहाँ तो पता तो है नहीं, आपको नाम बताओ तो हम बता दें। तो साहब कहा कि आपका जितना स्टाफ है उसको खड़ा कर दो आप, हम पहचान लेंगे। पूरा स्टाफ खड़ा कर दिया, उसमें वो औरत ला दी नहीं, वो स्त्री मिली नहीं उनको। तो फिर कहा कोई ट्रांसफ़र हो गया क्या इन दिनों में, कोई ट्रांसफ़र हुआ आपका चार पाँच महीनों में? कि कोई ट्रांसफ़र भी नहीं हुआ, न तो कोई नई आई न कोई पुरानी आई, नई आई नहीं, पुरानी कोई गई नहीं। तो कहा कि हमको बिल्कुल यहाँ झाड़ू निकाल रहे थे, उसने कहा कि हमारे यहाँ तो है नहीं साहब, देख लो। फिर उन्होंने वहीं सबको बांट बूट दिया। तो गर्भ में <clears throat> रहने वाले प्राणी की बड़ी उच्चावस्था होती है, उसको लोग आज मार देते हैं। हमारे भगवान बोलते हैं कि नाथ मान ऋषिर भीत है सप्तवध्रि कृतांजलि। वो एक ऋषि है, ऋषि ऋषि जैसे ऋषि भगवान की स्तुति करता है, ऐसे वो स्तुति करते हुए बोलता है, हे भगवान मैं आपकी शरण में हूं, आपके चरणारविंद जगत की रक्षा करते हैं, मेरी भी रक्षा करो महाराज। मैं आपकी शरण में आने के बाद निर्भय होना चाहता हूं, क्या करूं, मेरे ऐसे ऐसे कर्म हैं महाराज, वो आपसे छिपे हुए नहीं है। अब जैसा भी हूं आपका हूं, आप अपने ही कर्म से हमको प्रसन्न कर दीजिए। स्वयं तुष्यतु, आप अपने से ही हमारे पर प्रसन्न हो जाइए। बाहर निकालिए महाराज, बहुत कष्ट पा रहा हूं। माँ कभी मिर्ची खा लेती है तो मिर्ची मेरे अंदर जलन पैदा करती है। माँ कभी किसी बीमारी से दवाई लेती है, वो मेरे पर असर पड़ता है, बहुत दुखी हो रहा हूँ, उल्टा हूं मैं। <clears throat> और इस झिल्ली के अंदर मेरे ही मलमूत्र के अंदर पड़ा रहता हूं, क्या करूं, मुझे बाहर निकालो महाराज। ना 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 ना, बाहर मत निकालना, कहीं मैं इधर उधर फिर कहीं फंस जाऊंगा महाराज। गर्भा न निर्जगमिषे, मैं गर्भ से बाहर नहीं निकलना चाहता। क्यों, क्या हो गया भाई, अभी तो कह रहे हो बाहर ना महाराज, <clears throat> मुझे मेरे पर भरोसा नहीं है।
मैंने इतने इतने पाप किए हैं जो आपने अभी हमको दिखाए हैं अंदर, ये मनुष्य जन्म के किए हुए पाप हैं। इन पापों को अब मैं करने लगूंगा, फिर करने लगूंगा, मेरा तो मेरे से ही विश्वास हट गया, मेरा मेरे से विश्वास हट गया कि अब मैं पाप नहीं करूंगा, क्या पता कर बैठूं, यहीं पड़े रहने दो, आपकी कम से कम स्तुति तो कर रहा हूं, कोई नया पाप तो नहीं कर रहा हूं, आप महाराज मुझे पड़े रहना दीजिए। ऐसे प्रार्थना करता है। भगवान कृपा करके प्रसूति वायु से उसको बाहर निकालते हैं। बाहर निकालते समय पहले उसका सिर आता है, तो सिर आते ही यहाँ पर उसकी एक नस है, गर्दन के पास नस, वो नस दब जाती है। नस के दब जाने से उसका विवेक, उसका ज्ञान और वो सौ जन्मों का जो रील देख रहा था वो सब खत्म हो जाती है। वो जैसे कोई आपके कंप्यूटर में कोई चीज़ फीड की हुई है, आवश्यक आवश्यक चीज़ें फीड की हुई है, लेकिन गलती से कोई एक खटका दब गया, एक एक खटका दबते ही सब साफ हो गया। ऐसे ही सब उसका वो ज्ञान लुप्त हो गया। अब वो रोता है बार बार, नहीं तो बच्चा रोवे क्यों बताओ, इतना बच्चे को लाड प्यार रखते हैं सब, बच्चा का वो गोदी में लेते हैं उसको, माँ तो इतनी निहारती रहती है, खुश होती रहती है, प्यार करती है, स्नेह करती है, पर बच्चा तो रोता है। क्यों? रो रू यति गते ज्ञाने, वो रोता है। और वो तब से रोना चालू हुआ है, बस अब रोता ही रोता है जिंदगी में। जब बड़ा हो जाता है तो रोता है, बूढ़ा हो जाता है तो रोता है, बड़ा हो जाता है तो फिर भोगों में विलासता में पड़ा रहता है तो रोता रहता है। ऐसे इसके जिम्मे रोना ही रोना रहता है। रोते जो मरते मरते स्त्री का चिंतन करता है वो स्त्री बन जाता है, और जो स्त्री पुरुष का चिंतन करते मरती है वो पुरुष हो जाता है। ये जीने मरने में तो कोई बात नहीं है महाराज, मनुष्य को तो अपने कर्मों में सावधान रहना चाहिए। सकाम भाव से कर्म करते हैं वो चंद्रलोक में जाते हैं, निष्काम भाव से कर्म करते हैं तो वे सूर्य मार्ग के द्वारा ऊपर के लोकों में जाते हैं, वहां जाकर के फिर अपना कल्याण।
नई अपडेट्स पाने के लिए Jai Shree Live TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करके वीडियोस का आनंद लें।